नमस्कार दोस्तों कैसे हुआ आप भारत अगेडमी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत हैं और आज हम एक प्रक्टिस अट करेंगे जो सिंदु सिंदुगाटी सब्वेता से सिंदुगाटी सब्वेता से सिंदुगाटी सब्वेता से हर परिक्सा में एक दो कोश्चन पूछा जाता है तुम्हारे यूपिएस ट्रिपल सी योनी पैट की प्रिक्सा में सिंदुगाटी सब्जेक्ट दिया गया है उसी के बारे में लगबग 40 कोश्चन हम लगाएंगे देखते हैं कितने सही होते हैं स्टार्ट करते हैं पहला कोश्चन से पहला कोश्चन है सिंदुगाटी सब्जेक्ट के लोगों का मुखे वेवसाय क्या था तो सिंदुगाटी के लोगों का मुखे वेवसाय क्या था यह तुम्हें बताना है पड़ा होगा तुमने ज़ल्दी से answer आंसर देखो ठीक है तो आंसर कर दो इसका तो आंसर क्या इसका किर्सी सिंदु गाटी के लोगों का मुख्य वेबसाई क्या था किर्सी ठीक है चलो दूसरा कोशन देखते हैं जल्दी से सिंदु सब्भेता के सबसे पर्मुक विशेष्टा क्या थी तो तुम्हें पता ही होगा सिंदु सब्भेता ग्रामीन योजन नहीं ती कैसी ती सहरी तो नगर नियोजन नगर नियोजन सब्भेता थी पर्मुक विशेष्टा थी दो तरीके के नगर बनते थे एक उचे एक नीचे जिसमें बड़े और उच और निम्नपद के लोग रहते थे यह वहां की नगर नियोजन विशेष्टा थी हडपा सब्भेता की कोशन नमबर चा कहा है गुजरात में कहा पढ़ता है गुजरात में ठीक है गुजरात में एक कुशन ओर आता है कि भारत में भारत में किस इस्थान पर हडपा सभ्यता के सबसे ज्यादे इस्थान मिलते हैं तो भारत में सबसे ज्यादे का मिलते हैं तो गुजरात में मिलते हैं यह तुम्हें याद रखना है next question की तरह बढ़ते हैं सिंदु घाटी सब्वेता का काल क्या है सिंदु घाटी सब्वेता का काल क्या है तो इसका काल है 2350 से 1750 के बीच है यह important है कही परिक्साओं में पूछा जाता है तो next question देखते हैं question number 6 हरभपा किस 器 ke किनारे इस्थित है तो यह question है कही पार हम गलत करते है हरभपा हमने पार बार पढ़ा सिंदु सब्वेता सिंदु सब्वेता हम सिंदु ने लाद लगा देते हैं लेकिन question number 6 हरभपा किस operators किनारे यही याद र antibiot किनारे चलो रावी नदी के नेक्स व्चन देखते हैं करशन की तरह बढ़ते हैं करशन नम्बर साथ हडपा वासी किस से अनभिग थे यानि वो किसको नहीं जानते थे ठीक है तो लोहे से वो अनभिग थे यह यादक ना कौन से से अनभिग थे लोहे से कोश्य नमबर आठ का अंसर है लोहा कोश्य नमबर नो की तरफ बढ़ते हैं हडपा सब बैता की खोज किसने की थी तो कोश्य नमबर नो का जल्दिश आंसर कर दो सभी को पता होगा हडपा ठीक है हडपा की खोज किसने की थी दयाराम सहानी ने दयाराम सहानी के नेतरत में क् खुदाई ना खुदाई तो यही करने वाले थे दयाराम सहानी हडपा सब्वेता की खोज इन्हों नहीं की थी ठीक है next question की तरफ देखते हैं मोहन जोद्रो की खोज किसने की थी तो मोहन जोद्रो की खोज किसने की थी राखलदास बैनर जी ने किसने की थी राखलदास बैनर जी ने समझ पाएंगे दोनों याद है इंपोटेंट है बहुत पूछे जाते हैं दोनों ठीक है तो होता क्या था कि जो भारत का पुरा तात्वी कि भाग है न उसके जो अध्यक्सते सरजोन मारसल उनके नेतरत में राखलदास बैनर जी और राखलदास बैनर जी और दयाराम साहनी के नेतरत में खुदाई चल रही थी खुदाई चल रही थी तो खुदाई में जो सबसे पहले जो हडपा की खुदाई कर रहे थे वो कौन थे दयाराम साहनी और जो मोहन जोदरों की खुदाई कर रहे थे वो कौन थे राखलदास बेनर जी तो इनके नेतरुत में खुदाई थी तो इनी के कोई खोज का वक्ता इनी को रख दिया गया है कि मोहन जोदरों की खोज किसने की है राखलदास बेनर जी ने next question की तरह पढ़ते है important है question number 11 question number 11 हडपा सब्वेता किस काल की सब्वेता है तो हडपा सब्वेता किस काल की सब्वेता ये question है पूछा जाता है तो यहां से पूरा पासान का याग तो ही नहीं है पासान में तो पत्थरों वाला है कौन सी है कास्यय यूग हडपा में कुछ की हुई कास्यय यूग लोह यूग तो है नहीं क्योंकि लोह यूग तो अभी वैदिक में होएगा वैदिक में भी उत्तर वैदिक में होएगा तो कास्यय यूग था क्योंकि कास्यय का इसमें पता चल गया था काशे की मूर्थी मिली थी ऐसा तुमने पढ़ा होगा हडपा सब्भेता में सबसे पहले किस इस्थल का उत्खलन हुआ तुम बताना कि सबसे पहले कौन सा तो सबसे पहले पताना कौन सा हडपा सब्भेता कौन सा हडपा का हुआ था चीक है लोथल क्या था एक बंदरगा है काली बंगा क्या है काली बंगा राजिस्थान का एक इस्थान है जहां से चूडिया मिली थी ठीक है हडपा तो इस सब्वेता का नाम हडपा क्यों रखा गया सिंदू गाटी सब्वेता क्यों कहते हैं क्योंकि इसके सारे उसे सिंदू गाटी सब्वेता के आसपास मिले थे तो इसके लिए सिंदु घाटी सब्वेता कहा जाता है और सबसे पहले हडपा सहर की खोज हुई थी तो उसी के नाम पर इसका नाम क्या हुआ था हडपा रखा गया हडपा सब्वेता तो सबसे पहले किसकी हुई थी हडपा की ठीक है बारा कुश्चन होगे तुम्हारे तेहरे कुश्चन की तरफ बढ़ते हैं सारे कुश्चनों के अंसर लगबग तुम्हारे सही जा रहे होंगे निम्र में हडपा सब बहता का सबसे बड़ा नगर कौन सा था तो ये हड़प अशब बहता का सबसे बड़ा नगर बताना तुम्हें important question है most important बहुत पूछा जाता है हड़प अशब बहता का जो सबसे बड़ा नगर था वो था मोहन जोद्रो जो आज पाकिस्तान के सिंद परांतमें है मोहन जोद्रो क्या है सबसे बड़ा नगर था अगर भारत में पूछ ले यह कुश्चन में थोड़ा से डवलप करते हैं कि भारत में बताओ कौन सा है सबसे बड़ा नगर को सा तो राखी गड़ी लगाना फिर तुम्हें कौन सा है राखी गड़ी हर्याना में पढ़ता है भारत का सबसे बड़ा नगर है और वैसे इस सब्वेता का सबसे बड़ा नगर कौन सा मोहन जोद्लो next question चोदे next question है सिंदु सब्वेता का कौन सा इस्थान मरतकों के टीले के रूप से विग्जात है तो याद रखना है तुम्हें इसका साबदी करत हो है मर्द मोहंजोद्रो इसका अर्थ होता है मर्टको का टीला मोहंजोद्रो मर्टको के टीले से संबंदित है Next question के तरब बढ़ते है QUESTION NUMBER 15 Most important question है पूछा जाता है भारतिय पुरातय तथांट का वीभाग का तो भारतिय है पुरा तत्वी भाग के पिता किसे कहा जाता है अलग जेंडर कनिंगम को इंपोटेंट कोश्चन है कहीं बार पेपरों में पूछा जाता है भारतिया पुरा तत्वी भाग के 1861 में इन्होंने भारतिय पुरातत्वी भाग की स्थापना कराई थी ठीक है याद रखना अलग जेंडर कनिंगम नेक्स्ट कोश्चन है सिंदू सभ्यता में नर्तकी की मूर्ती कहां से मिली है तो नर्तकी की मूर्ती जो नर्तकी मूर्ती मिली है वो है मोहन जोद्रो से मिली है कासे की नर्तकी की मूर्ती कहां से मिली है मोहन जोद्रो से चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्योंड़ो उत्पादन केंदर था तो चूंड़ो बताना है कि किस चीज के उत्पादन का केंदर था ठीक है तो मन का बनाने का ये इंपोटेंट है याद रखना मन का बनाने का केंदर था चूंड़ो नेक्स्ट है पसुपती सीव की मोहर पर किस पसु का चित्र नहीं मिला है तो पसु पति नात्र की जो मूर्ती मिली थी उसमें बाग हीरन और भेंसा था कुछ का चित्र नहीं था तो सांड का चित्र नहीं था यह important question है पूछा जाता है next question की तरब बढ़ते हैं question number 19 सुमेर से प्राप्त अभी लेक में किस देश को नाविको का देश कहा जाता है तो नाविको का देश किस को कहा जाता है मले हुआ मलुहा को तो मलुहा को नाविको तो next question की तरब चलते हैं important है तोलने की इकाई के रूप में सेंधव वासियों किस अंग या किस के गुणक का वैपार किया करते थे तो तोलने वाली इकाई में किस का तो सोले का सोले के इसाब से हर चीज इनके किस के इसाब से चलती थी सोले के सोले के तो देदे सोले सोले के बाद 32 का वैपार हो ये, 64 का तो सोले का गुणज की अनुपात में ये वस्तू को तोले करते थे ये, इंपोर्टेंट है याद रखना Next है, सिंदू सभ्हता का सबसे वशिष्ट, पुरा वास्तू क्या है तो सिंदू सभ्हता का सबसे पुरा वास्ति क्या है तो मोहर उनकी क्या है मोहरे सिंधु सब्वेता की नेक्स कोश्चन की तरफ पढ़ते है कोश्चन नमबर 22 हडपा सब्वेता वासी तामबा कहां से प्राप्त करते थे तो याद रहना सबसे पहले खोजने वाली जो वस्तु थी तामबा थी ठीक है तामबे के बाद काउसा आया काई सा फिर लोहा तो ये सबसे पहले तामबा तो हडपा वासी ये भी कोश्चन आता है कोन सी धातु को जानते थे तामबे को लोहे का खोजनी था इसमें तो कहां से करते थे राजस्थान से राजस्थान से तांबे का next question की तरह बढ़ते हैं सिंदु घाटी सब्भेता के विसाल इसनानागार के अवसेस कहां से मिले हैं तो विसाल इसनानागार के अवसेस कहां से मिले हैं हमें मोहन जोद्डो से ठीक है याद रखना important है next question number 24 question है next 24 मोहन हडपा सब्भेता का परसासन कैसा था तो नगरपाली का कैसा था next question है हडपा सब्भेता का सबसे बड़ा नगर कौन सा था तो मोहन जोद्रो question पहले भी आ गया ठीक है याद रखना लोथल किस नदी के किनारे इस्थित है तो लोथल बताना तुम्हें कौन सी नदी के किनारे इस्थित है ये important question है ठीक है बंदर कहा था लोथल गुजरात में था तो कौन सी नदी थी वहाँ भोगवा नदी ठीक है कौन सी नदी है भोगवा नदी याद रखना लोथन बंदर कहा था काली बंगा कहा है श्थित है तो काली बंगा ये भी most important question है बहुत ज़्यादा पूछा जाता है तो काली बंगा कहा है श्थित है तो याद बताओ चल्दी answer करो तो option number D, राजस्थान में है काली बंगा, ठीक है, काली बंगा राजस्थान में जहां से काली चूडिया मिली है, ठीक है, कहीं सारे वसेश मिले हैं, पूछा जाता है, important है, next question, सिंधु सब्वेता का पर्मुक फसल क्या है, तो सिंधु सब्वेता की पर्मुक फसल बतानी तु महवाच Programm, जोदरो कहां पाकस्तान में, हरपपा और महवाचे में से छिछती थए, तो मैं बताई था हरपपा स्पवेता के, जो अफसेश हैं, वो तीन देशों में, अफगानिस्तान, पाकस्तान और भारत में, ठीक है, तो बहुत बड़ी सब्वेता है, ये हरपपा लगबग 12 गुना बढ़ी है है न मैसुटो पोटामिया की सब्वेता से मिला के भी तो नेक्स्ट है मोहन जोद्रो की सबसे बड़ी इमारत इन में से कौन सी है तो बताना तुम्हें सबसे बड़ी इमारत कौन सी है इसनानागार अननागार इटो से मने भवन तो अननागार ज ही से ओने मार्सल पूर्वरातातु ये पर मुक्ते और स्ब्याय को जिए team 1921 ती मैं होक इने। बैचीज रूंज में नेक्ट नियुक्त से देखें धोला वीरा कहां है ये दोला विरा 32 कांसर बताना तुम्हें दोला विरा कहां है तो दोला विरा भाईया कहा है गुजरात में चीक है important question है दोला विरा कहा है गुजरात में याद रखना मुहन जोदलो की कोज कब हुई थी 1922 में चीक है तो कहीं बार question है 1922 में मुहन पहले किसकी हुई थी हडपा की हुई थी सिंदु घाटी सब्वेता का ग्यान मिलता है ठीक है तो सिंदु घाटी सब्वेता का ग्यान मिलता है बताओ भई या अभिलेखों से साहित्य से ताम पत्रों से पुरा तात्विक उत्खलन से तो कोई अभिलेख वर भिलेख भी नहीं मिलता इसका साहित्य तो है इनी ताम पत्रों का कोई मतलब नियुक नेट कोशन है हरपास काली नोगों ने नगरों तथा घरों के विन्याज के लिये कौन सी पत्थि अपनाई थी ठीक है तो ये बताना तुम्हें हरपास अपनाता के लोग मकान कैसे बनाते थे ग्रिड पदती से यानि सड़के चत्रभुज पर काटती थी और बीच में ये क्या बनाते थे मकान तो ग्रिड पदती इंपोटेंटे पूछा जाता है 36 कोशन नमबर नेक्स्ट है ठीक है इंपोटेंट कोशन है सिंदुगाटी सब्वेता की लीपी क्या है बताना दर्वीड Ιन है, ब्रहम में कॉण से हडपा है तो अभी तक कोई लीपी नी पढ़ ही नी गई जो लीपी जो निसान इनोंने बनाए हुए है वो लीपी आज तक पढ़ ही नी गई है है ना और जो लीपी पढ़ ही ना जाय जए सब्वेता की उसे प्राद एतियासिक सभ्यता कहते हैं ठीक है आद एतियासिक ठीक है तो important question है यह पूछा जा सकता है सब्तिस सिंदु गाटी के लोगों के लिए एक महतपूर रचना नीम्न में से किस की मूर्ती है ठीक है तो नरत करती हुई बालिका की ठीक है कि किस में विफ्वास करते थे चलो मात्र सक्ति मात्र सक्ति में ठीक है नेक्स्ट कोश्चन है सिंदु गाटी सब्वेता के लोगों की मुद्रा में नीम्न देवता की चित्र अंक आकर्ती चित्रित थी तो कौन से की चित्रित आकर्ती थी ठीक है पसुपती की इंपोर्टेंट कुश्चन है नेक्स देखते हैं हडपसब बैता के किसी स्थान से एक उत्पन जल परबंदन परनाली का पता चला उन्नत जल परबंद तो उन्नत जल परबंद परनाली का पता चला है दोलावीरा से ठीक है क्योंकि यहां से क्या मिली है लकडी की नालिया मिली है उन्नत जल परबंदन से जल परबंदन बताओं तो ऐसे गिर्ड पत्थी से मकान बनाये ते यहां से नालिया बना के लाये ते जैसी और नाली के बाद में एक यहां पर बना देते बड़ी वाली नाली जिसमें ज सिंधुकाटी चोड़ी और सीधी अना गिरिड़ पती में सीधी सड़के बनाएते हैं समकोन पर काटे थी और एक और बात बता दू इनकी कि इनके जो दर्वाजी होएं ना थे वह छोटी गलियों में खुले से मैं सड़क पर कभी दर्वाजी ना खुले सिंधु सगट की गल सब्सक्राइब कि मिले हैं तो कुट्य बिल्ली के बारे में जाने यह इंपोटेंट कोस्चन था तो सभी स्वाज्डे में अच्छे समझ आये होंगे मिलते हैं वेधिक काल या तर वैडिक काल की नेक्ट वीडियो में जो तोपिक तुमारे हैं वो सारह करें मैं ऐसी प्रैक